गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज के आपके नए notification में आपका स्वागत है। आज का हमारा notification इस टॉपिक पर आधारित है, अर्थात बिहार विधानसभा सचिवालय, इसके तहत एक आवश्यक सूचना है जो हमारा इस तथ्य पर आधारित है, इस बिंदु पर आधारित है। बिहार विधानसभा सचिवालय अंतर्गत सुरक्षा प्रहरी के रिक्त पदों के लिए भर्ती के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा हेतु विज्ञापन संख्या zero one oblique two zero two three के प्रकाशन बिहार विधानसभा सचिवालय द्वारा किया गया है, जिसे सभा सचिवालय के वेबसाइट W W W dot Vidhan Sabha dot B I S dot N I C dot in पर देखा जा सकता है। तो इच्छुक स्टूडेंट इस वेबसाइट पर जाकर अपना सारा notification देख सकते हैं। इस notification और इस वीडियो के थ्रू आपको संक्षिप्त जानकारी मिलेगी, कुछ कुछ मूल बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। और जो लोग चाहते हैं कि इस notification को बहुत विस्तार से जानें तो वो इस साइट पर जा कर के वो अपनी पूरी जानकारी ले सकते हैं, पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में संक्षिप्त जानकारी प्राप्त करेंगे, मूल जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देर न करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं, ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने संबंधित तिथि और अन्य निर्देश हमारे पास निम्नांकित है। चूँकि ये रिमाइंडर वीडियो है, अपडेटेड वीडियो है, अर्थात ये अपडेटेड notification है। पहले इसकी जो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि थी वो सोलह पाँच दो हज़ार तेईस तक थी, है ना, लेकिन इसे दस दिन और विस्तारित किया गया है और ये सोलह पाँच दो हज़ार तेईस से बढ़ा करके इसे छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस कर दिया गया है। बाकी जितने भी निर्देश हैं वो पूर्ववत हैं। तो एक बार इसे हम लोग फिर से रिवाइज कर लेते हैं, देख लेते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रारंभ करने की तिथि जो हुई थी वो पच्चीस चार दो हज़ार तेईस को हुई थी, ग्यारह बजे पूर्वाह्न से, है ना। और अब इसे आवेदन करने की अंतिम तिथि और परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस कर दी गई है। बाकी चीज़ें लगभग पूर्ववत है। तो हम लोग को जो इसमें आवेदन करना है ये इसी वेबसाइट पर करना है। इसी वेबसाइट पर सारा जानकारी और हम लोग को आवेदन उपलब्ध है। एक बार पढ़ देते हैं। अभ्यर्थी आवेदन ऑनलाइन करने से पूर्व वेबसाइट पर प्रदर्शित विस्तृत विज्ञापन और आवेदन करने हेतु आवश्यक एवं विस्तृत निर्देश का भली भांति अध्ययन कर लेंगे, है ना। तो जो आवेदन यहाँ जो अप्लीकेंट है वो सारे चीज़ का यहाँ पर अध्ययन कर लेंगे और सेटिस्फाइड संतुष्ट हो जाए कि आपकी एलिजिबिलिटी अगर इसमें फुलफिल हो पा रही है तो ही आप इसे फॉर्म भरें, अन्यथा बाद में आपको अननेसेसरली परेशानी ना हो। उपरोक्त पदों के आयोजित होने के लिए प्रतियोगिता परीक्षा के कार्यक्रम संबंध में सूचना का प्रकाशन अलग से किया जाएगा, जिसे बिहार विधानसभा के वेबसाइट पर देखा जा सकता है। तो इसमें जो परीक्षा होगा उसको अलग से प्रकाशित किया जाएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
बिहार विधानसभा सचिवालय पटना, विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस, इसके लिए आवेदन ऑनलाइन आमंत्रित किए गए हैं। इसमें सबसे पहले हम लोग वेतनमान की बात कर लेते हैं तो वेतनमान का स्तर तीन है। इसमें इक्कीस हज़ार सात सौ से स्टार्ट हो रहा है और उनहत्तर हज़ार एक सौ तक जा रहा है। बाकी अन्य जो भत्ते हैं वो आप लोग को राज्य सरकार के नियम के अनुसार दिए जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि जो पच्चीस चार दो हज़ार तेईस थी, वो अब आवेदन ऑनलाइन करने की अंतिम तिथि जो है वो छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस हो गई है, है ना। तो इसको आप नोट कर लेंगे और जिनका छूट गया है वो ऑनलाइन आवेदन करना, वो फिर से इसको कर सकते हैं, इस पर रुचि ले सकते हैं। अब इसके साथ साथ कुछ आवेदन करने संबंधित जो आवेदक निर्देश विज्ञापन के साथ संलग्न है उसे एक बार हम लोग देख लेते हैं। बाकी बिहार, बिहार विधानसभा के वेबसाइट पर भी इसे दिया जाएगा। तो एक बार हम लोग अनुमान्य आरक्षणवार औपबंधिक रिक्तियों का विवरण हम लोग देख लेते हैं। अनारक्षित कोटे से कुल पदों की संख्या उनतीस है और 35 परसेंट क्षैतिज आरक्षण के फलस्वरूप महिलाओं के लिए अनुमान्य पदों की कुल संख्या 10 है। जैसा कि हम लोग इस पैरा में हम लोग देख पा रहे हैं, सबकी अलग-अलग सूची बनाई गई है कि किसका कितना आवेदन है और कुल आवेदनों की संख्या जो है हमारे पास उनहत्तर है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए सात है, अनुसूचित जाति के लिए दस है, अनुसूचित जनजाति के लिए एक है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए बारह है, पिछड़ा वर्ग के लिए नौ है और पिछड़े वर्ग की महिला के लिए एक है। तो इस तरह से हम लोग टोटल योग जो है वो उनहत्तर है और यहाँ पच्चीस है। विज्ञापित पदों की संख्या बढ़ सकती है। अभ्यर्थी को भारत के नागरिक होना अनिवार्य है, अर्थात भारत के कोई भी नागरिक इस ऑनलाइन आवेदन में भाग ले सकते हैं, परीक्षा में भाग ले सकते हैं। अब शैक्षणिक योग्यता की हम लोग बात कर लेते हैं तो शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार के द्वारा प्राप्त इंटरमीडिएट परिषद बोर्ड से किसी भी विषय में इंटरमीडिएट अथवा समकक्ष का अच्छा उत्तीर्ण होना चाहिए। तो जो भी या तो केंद्र सरकार से जैसे एन आई एस जैसे बोर्ड से भी वो मान्यता प्राप्त होना चाहिए, या स्टेट बोर्ड जैसे B S C B, J S C B, इस तरह से यूपी बोर्ड, किसी से भी मान्यता होना चाहिए। और आरक्षण का जो लाभ है वो सिर्फ बिहार के निवासियों के जो मूल निवासी हैं उन्हीं को मिलेगा ये। और जितने भी जाति प्रमाण पत्र, अस्थायी निवासी प्रमाण पत्र, क्री-, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र है, सारे ये सब जो है वो आपका जितने भी छूट है, है ना, सारे का जो लाभ है ये आप लोग को जो बिहार से हैं उन्हीं को मिलेगा।
अब न्यूनतम आयु एक आठ दो हज़ार बाईस को न्यूनतम 18 साल होना चाहिए और अधिकतम जो है सामान्य अनारक्षित पुरुष और महिला के लिए 25 साल होना चाहिए। इसको एक बार पॉइंट आउट कर लेते हैं हम लोग। ये महिला के लिए 25 साल होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए हम लोग का 27 साल होना चाहिए। पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिला के लिए 28 साल होना चाहिए और अनुसूचित जाति और जनजाति की महिला के लिए, पुरुष और महिला के लिए 30 साल होना चाहिए। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि सारे की जो ऊपरी आयु है वो मैक्सिमम यहाँ पर दी गई है। और एक गौर करने वाली बात है, कार्मिक और प्रशासनिक सुधार विभाग संप्रति सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प तेईस चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सात के आलोक में सरकारी सेवकों को जो तीन वर्ष की वर्षों की निरंतर सेवा पूर्ण कर चुके हैं उसके लिए एक अलग से निर्देश है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। उसके लिए निर्देश है, उच्चतर वेतनमान की सेवा संवर्ग में जाने के लिए अधिकतम आयु सीमा में पाँच साल का छूट मान्य होगा। तो जो तीन साल का लगातार सेवा दे चुके हैं उनका पाँच साल मान्य है। कार्मिक और प्रशासनिक सुधार विभाग संप्रति सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार के पत्रांक चौबीस सत्तालीस दिनांक छः तीन उन्नीस सौ नब्बे के आलोक में भूतपूर्व सैनिक उम्र सीमा में तीन वर्ष की तथा प्रतिरक्षा सेवा में बिताई गई सेवा की अवधि के समतुल्य रियायत दी जाएगी, बशर्ते कि उनका वास्तविक उम्र आवेदन देने की तिथि तिरपन वर्ष से अधिक ना हो। तो जो भूतपूर्व सैनिक हो रह चुके हैं और जिनका आयु तिरपन वर्ष से पहले की है, है ना, तो वो उनको तीन साल में छूट दिया जाएगा। अभ्यर्थी की उम्र की गणना मैट्रिक तथा समकक्ष परीक्षा में प्रमाण पत्र में अंकित जन्मतिथि के आधार पर ही की जाएगी, जिसको हम लोग बात कर लिए कि 18 साल है। अब अभ्यर्थियों का जो शारीरिक मापदंड है वो है ऊंचाई एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और तराई क्षेत्र में रहने वाले के लिए 2.4 सेंटीमीटर की छूट दी जाएगी। छाती छिहत्तर पॉइंट पाँच से लेकर के इक्यासी पॉइंट इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, है ना। स्त्री ऊंचाई एक सौ चौवन पॉइंट छः सेंटीमीटर होना चाहिए और तराई क्षेत्र में रहने के लिए 2.54 सेंटीमीटर का छूट है वहाँ पर, तो उनके लिए ये सब छूट है, ये आप लोग नोट कर सकते हैं। अब परीक्षा की जो पद्धति है वो दो माध्यम से ली जाएगी। पहला है प्रारंभिक परीक्षा। इस परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी और कुल सौ प्रश्न होंगे। सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ और बहुविकल्पीय होंगे और परीक्षा में जो सौ अंक होगा, प्रत्येक प्रश्न जो है एक अंक का होगा, अर्थात एक सही करेंगे तो आपका एक सही आंसर मिलेगा। अगर हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में कोई भिन्नता आ जाती है तो अंग्रेजी के ही मान्य होंगे। तो दोनों प्रश्न जो है और हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे, है ना, लेकिन कोई मिस्टेक हो जाता है तो अंग्रेजी का ही मान्य होगा। ये ओ एम आर शीट पे होगा।
ओएमआर शीट में जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि रोल नंबर, रोल कोड, सारा चीज़ ये सब आप लोग को वहाँ पर अंकित करना है, है ना। रोल नंबर, प्रश्न पुस्तिका नंबर, अनुच्छेद लेखन, हस्ताक्षर, ये सब प्रविष्ट करेंगे और जमा करने से पहले ये सारे चीज़ को देख लेंगे। अधिक आवेदन प्रारंभ होने की प्रारंभिक परीक्षा एक से अधिक चरणों के आयोजित की जा सकती है। अगर एक बार में बहुत सारे आवेदन आ जाते हैं तो परीक्षा दो चरणों में या एक से ज़्यादा चरणों में आ सकती है। अब जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, है ना, ये उसके अंतर्गत आप लोग देख सकते हैं। अब आगे जो हम लोग का पाठ्यक्रम है वो है, जितने भी पाठ्यक्रम है वो प्रारंभिक परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के मैट्रिक अथवा समकक्ष स्तर का होगा, है ना। तो गणित होगा, गणित में संख्या पद्धति, पूर्ण संख्याओं का अभिकलन, दशमलव, भिन्न संख्याओं के बीच परस्पर संबंध, मूलभूत गणितीय संक्रियाएं, प्रतिशत, अनुपात, समानुपात, औसत लाभ, ब्याज और लाभ हानि इस पर आधारित है। सामान्य अध्ययन के अंतर्गत है समसामयिक विषय मतलब करंट अफेयर्स और बिहार राज्य तथा भारत से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रारंभिक परीक्षा में 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी असफल घोषित हो जाएंगे। तो जो प्री में 30% से कम नंबर लाएंगे उन्हें फेल करार दे दिया जाएगा, असफल। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर उपलब्ध रिक्तियों के आरक्षण कोटिवार 10 गुना प्रत्येक कोटि के लिए अभ्यर्थी के लिए चयन शारीरिक जांच दक्षता परीक्षा हेतु किया जाएगा। तो प्रारंभिक परीक्षा में जितने भी कोटि हैं, है ना, उनसे 10 गुना लोगों को सिलेक्शन किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा में अंतिम मेधा सूची आधार नहीं होगी। तो जितने भी प्री में पास करेंगे उसके बाद शारीरिक दक्षता जो परीक्षा होगा, जांच परीक्षा होगा, जो पास किए हैं प्रारंभिक में उनका वहां पर कोई महत्व नहीं है, सिर्फ उनको आगे जाने के लिए, अगले स्टेप में जाने के लिए, अगले दौर में जाने के लिए ये मार्क्स है। अब शारीरिक दक्षता परीक्षा में शारीरिक दक्षता परीक्षा कुल 100 अंक की होगी। इसके अधीन स्पर्धा दौड़ होगी। सभी स्पर्धा दौड़ जो हम लोग का ये है दौड़ है, सभी कोटि के पुरुषों के लिए 5 मिनट तक जो दौड़ पाएंगे उनको 100 अंक, 5 मिनट से अधिक और 5 मिनट से 20 सेकंड तक उन्हें 80 अंक, 5 मिनट 20 सेकंड से अधिक और 5 मिनट से 40 सेकंड तक को 60 अंक और 5 मिनट से 40 सेकंड से 6 मिनट तक उनको 40 अंक, इस तरह से दिया जाएगा। अर्थात एक मील 1.6 किलोमीटर अर्थात 6 मिनट में पूरी करनी है। 6 मिनट से अधिक से समय लेने वाले विद्यार्थियों को असफल घोषित कर दिया जाएगा। अर्थात ये आपको 6 मिनट से जो ज़्यादा समय लेंगे, है ना, उनको ये असफल घोषित किया जाएगा, फेलियर घोषित किया जाएगा। लेकिन जो 5 मिनट से 6 मिनट तक के बीच में आते हैं उन्हीं के लिए ये लिखा गया है। अब हम लोग सभी कोटि को महिलाओं के लिए उनको 1 किलोमीटर 6 मिनट में दौड़ना है, है ना, और 5 मिनट तक के लिए 100 अंक है, 5 मिनट 20 सेकंड के लिए 80 अंक है, 5:20 से 5:40 तक के लिए 60 अंक है और 5:40 से 5-6 मिनट तक के लिए आपका 40 अंक है। कुछ गलती हो गई होगी पढ़ने में तो उसको क्षमा कर दीजिएगा।
परीक्षा शुल्क बिहार राज्य के मूल निवासियों के लिए अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के लिए आर्थिक रूप से कमजोर के लिए ये छः सौ पचहत्तर रुपये है और राज्य के मूल निवासी के और सभी वर्ग के कोटि की महिलाओं के लिए ये एक सौ अस्सी रुपये है। मेधा सूची सुरक्षा प्रहरी के पदों को नियुक्त हेतु चयन की मेधा सूची की शारीरिक दक्षता परीक्षा दौड़ अभ्यर्थी द्वारा कुल अंक के आधार पर की जाएगी, है ना, तो उस पर यह किया जाएगा। शारीरिक योग्यता दक्षता परीक्षा में दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के समान अंक प्राप्त करने की दशा में मेधा सूची में उनके स्थान का अवधारणा उनकी जन्म तिथियों के आधार पर और समान अंक प्राप्त करने एवं समान जन्म तिथियों में दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों की दशा में उनकी शैक्षणिक अर्हता के आधार पर किया जाएगा, अर्थात जिनका ज़्यादा क्वालिफिकेशन होगा उनको लिया जाएगा। इस प्रकार समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में अधिक उम्र वाले को और समान प्राप्त अंक में समान जन्मतिथि वाले अभ्यर्थियों की दिशा में उच्चतर अर्हता रखने वालों को भी मेधा सूची में स्थान रखा जाएगा। शैक्षणिक योग्यता समान होने की दशा में पद के लिए अवधारित न्यूनतम अर्हता परीक्षा इंटरमीडिएट में अधिक प्राप्त, अधिक अंक प्राप्त करने वाले मेधा क्रम को ऊपर रखा जाएगा। उपरोक्त प्रावधानों के अधीन विचारण के बाद भी समानता के दशा में अभ्यर्थियों को स्थान मेधाक्रम में दसवीं बोर्ड के प्रमाण पत्र में यथोलिखित नाम के अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम के अनुसार अवधारित किया जाएगा, अर्थात जो है अल्फाबेटिकली ऑर्डर में उनको किया जाएगा। अब ऑनलाइन आवेदन करने के लिए कुछ कुछ निर्देश है, है ना। इसमें जो फी है आप लोग का ऑनलाइन ही लिया जाएगा और जितने भी अनुसूचित जाति जनजाति कोटि के वाले विद्यार्थी हैं वो लाभ ले सकते हैं, इसका दावा कर सकते हैं, लेकिन उन्हें बिहार के निवासी होना चाहिए। ऑनलाइन आवेदन प्रपत्र भरने के संबंधित तिथि और आवेदक निर्देश निम्नांकित है, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं और विस्तृत जानकारी के लिए आप जो है वो वेबसाइट की जा कर के अपना जानकारी ले सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन में अंकित ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और यूज़र नाम और पासवर्ड सुरक्षित रखना आवेदक की जिम्मेदारी है और वे अंतिम परीक्षाफल प्रकाशन होने तक सुरक्षित इसको रखेंगे, है ना, ताकि कभी भी उनका काम आ सकता है। अब ये फॉर्म भरने के लिए आपका डॉक्यूमेंट है, जो साइज है, है ना, उसको ये किया जाएगा, है ना, उसी पर करना है। और जब तक आपका यहाँ पर अगर पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हो जाता है तब तक आपका मान्य नहीं होगा, अर्थात अनसक्सेसफुल पेमेंट और ट्रांजैक्शन स्टेटस फेलियर के लिए सचिवालय आपका कोई जिम्मेदार नहीं रहेगा। तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए नीचे बॉक्स में वर्णित अपना ऑनलाइन पर जा करके आप कर सकते हैं। अभ्यर्थी अंतिम रूप से भरे गए ऑनलाइन आवेदन की सबमिट करने के बाद उन्हें लॉगिन और डैशबोर्ड पर डाउनलोड फील्ड एप्लीकेशन सेक्शन भरा हुआ मिलेगा और जिसे आप प्रिंट करेंगे ना तो उसमें जो है आपका बार कोड भी लगा हुआ रहेगा, एप्लीकेशन नंबर अंकित रहेगा। एप्लीकेशन नंबर और बार कोड अगर अंकित नहीं रहने पर आवेदन पूर्ण नहीं माना जाएगा।
तो इस तरह से आप फॉर्म भर सकते हैं और लगभग लगभग हम लोग इस notification के लगभग जानकारी में लमसम जानकारी ले चुके हैं। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और पसंद आई होगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर वीडियो उपयोगी है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इसकी फ़ायदा मिल सके, इनकी जानकारी मिल सके। तो वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। स्कूल डेज परिवार आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता है। धन्यवाद।